तो आपको अंदाजा हो गया होगा कि अंतराश्ये कवरेज होने जारी है, ग्लोबल कवरेज, 170 देशों में, जी के तमाम प्लैटफॉर्म्स पर आप देख पाएंगे, जी टीवी और जी नूज हर जगा, आप ये कवरेज देख पाएंगे, मतलब इससे बड़ी कवरेज, शा प्रभावित करने की कोशिश होगी, तो सड़कों पर खून बह सकता है, हत्यार उठा सकते लागा, कलीवियम को लेकर 22 विपक्षी दलों ने के निता चुनाव आयोग से मिले, अला कि चुनाव आयोग ने विपक्ष की आशंकाओं को निराधार बताया, इसके बावजूद आज आयोग इसी मुद्दे पर पैठक भी करने वाला है, तो मिलाकर चुनाव नतीजों के पहले एवियों का जिन एक पर फिर जाग उठा है, इस मुद्दे पर आज भहस करेंगे, पहला सवाल ये रहने वाला है, कि जनादे शुद है, फिर एवियम पर क्यों युद्ध है सवाल नमबर दो, इवियम के भाने हार का डर चेपा रहा है विपक्ष, चुनाव आयोग के भरोसे पर विपक्ष को क्या यकीन नहीं है, जरता के फैसले पर खुन खराबी की आखियों दी जारी और मुद्धों से हारे विपक्ष को अब इवियम का सारा, सवाल शाय दिये की महाल बनाने की कोशिश कर रहा है विपक्ष, क्योंकि हार सामने दिख रही है, आगे बढ़ने से पहले इस वक्क का अपडेट ले लेते हैं, इवियम पर 22 विपक्षी पार्टियों की मांग पर आज चुनाव आयोग की बैठक भी होने वाली है, कल भी चुनाव आयोग से विपक्षी पार्टियों मिली थी, इसके लवाग कल 22 विपक्षी पार्टियों ने इवियम पर चुनाव आयो की सामने रखी थी मांग, विपक्ष की मांग ए कि गिनिती से पहले, यह important है, हमेशा गिनिती के बाद विवी पैट का मिलान होता है, 5 का, मांग है कि गिनिती से हर विदान सबा के पांच EVM का वीवी पैट्स मिलान हो अगर कुछ गड़बडी पाई जाए फिर तमाम वीवी पैट्स का मिलान होना चाहिए यह मांग की गई है हार का बहाना है मैंने बार-बार कहा है कि वो जीते राजस्थान, मध्यपदेश और 36 गड़ तो EVM ठीक है ममता जी जीते तो EVM ठीक है केज रिवाज जीते तो EVM ठीक है और BJP जीते तो EVM गड़बडे क्या मतलब है इसका अपनी हार का एक बारा ढूंड रहे है और कभी इस बात को न भूले कॉंग्रेस पार्टी के लोग सुप्रिम कोर्ट गए इसे सारे विपक्षिदल सुप्रिम कोर्ट ने इनकी बहस सुनने के बाद कहा कि पाच-पाच संपल हर विधान सवा में होगा और याद करिए कि चौथे चरण तो ये खामोश थे जब पाचवे चरण सिंग को मालू हुए कि हार होने वाली है तो ये बहाना बनाया गया है इसलिए मैं उनसे कहूंगा इसे बंद करें भारत की लोकतांत्रिक विवस्था और चुनाओ आयोग पुरे दुनिया में चर्चा में रहता है चर्चा हुई और चर्चा के बाद क्या हुआ खुदा पहार निकली चुहिया भी नहीं उसके बाद कॉंग्रेस के कुछ नेता जो है वो विदेश पहुँच जाते हैं विदेशों में जाकर के जो हमारे देश की एक परमानिक और पारदर्शी लोकतांत्रिक विवस्था है चुनाओ की विवस्था उसको बदनाम करने का एक ठेका लेके पहुँच जाते हैं फिर देश की सबसे बड़ी अदालत में जाते हैं देश की सबसे बड़ी अदालत भी उस पे फैसला करती है अब ये जो EVM की विलाप मंडली है ये पूरी तरह से हार के हताशा में है और ये जो हार का हारर शो हो रहा है इस हार के हारर शो में ना कॉंगरिस को कुछ मिलने वाल और नहीं उनके कुछ साथियों को मिलने वाला है सबी का स्वागत है सबसे पहले यश्वीर ये सब अपनी जगा जो आप लोग बाते कह रहे हैं कि राहूल को बचाना इसलिए EVM बहाना है हार पचाने की कोशिश हार नहीं पचा पा रहा है लेकिन चिंता तो जाहिर की जा रही है कि EVM को लेकर विपक्ष विपलाब कर रहा है साफ दरसाता है कि जो जो 23 मई नजदीक आ रही है त्यों त्यों राज्तंत राज्साही तानाशाही परिवारवाद जातिवाद जैसे अध्याओं जो आलोकतांत्रिक अध्याएं उनकी समाप्ती हो रही है बात आती है EVM पर विश्वास की विश्वास जो शब्द है आप देखे 2014 लोकसवा चुनाव हुए तो प्रधानमंतरी शीरी नहिंद मोदी जी की प्रती लोगों की उमीद थी देश की जनता की उमीद थी और वो उमीद पर खरे उत्रे जिस प्रकार से आपने आप प्रधानमंतरी शीरी प्रती है कल से ही जिसका भी कोई प्रशन आता है उसका रिप्लाई करते आ रहे हैं बात आये चंदोली की बात आये चाहिए गाजीपुर की बात आये चंदोली के खुद के जो लोकसर वा सांसात है समाजवाधी पार्टी उन्होंने लिखित दिया है कि हमें कोई दिक्कत नहीं है कोई क्या है कि दिल्ली में और नौइडा में बैट करी कुछ जो राजनतिक दलजीने लगने लगा है हार सामने दिखने लगी है वो कहीं ना कहीं परसंद उठा रहे हैं बात जो उम्मीदवार हैं वो उम्मीदवार वाकाइदा लिखित दे रहे हैं चुनावाई हो कि हम को नतीजे आएंगे अगर आप लोग हार गए जैसा कि एक्जिट पोल बता रहे हैं एक्सेप्ट करेंगे हार को या फिर फिर एक ड्रामे की स्क्रिप्ट लिख दी गई है पहले से दरना प्रदेशन भी बार भी गलत निकला उससे पहले भी गलत निकला पिछली बार तो ब अगर हार गए एक्सेप्ट करेंगे जो स्टूट इस तरह से नहीं पढ़ा था वही मंदिर में पाया गया रिजल्ट के दिन तो हमने देगा कौन मंदिर में है अगर हार गए एक्सेप्ट करेंगे आप भी कैसे बाल सकते हैं कि अगर हार गए देखे ये सीकॉलोजिकल बात नहीं है हम ये कह रहे हैं कि EVM चार में क्या कर रही है प्राइवेट कार्स में कौन इसका जिम्मदार है तो रिजर्फ थे तो इलेक्शन जिस दिन खथम हुआ उसी दिन उसको अंदर चले जाना था काउंटिंग तक लिएंस कहां कहां घूम रही है आप मेरा सवाल टाल रहे है अगर चुनाव नतीजे आपके प्रतीकूल रहे एक्जिक पूल के हिसाब से रहे तो क्या आप इस डिफीट इस जनादेश का सम्मान करके इसको स्विकार करेंगे बस हाँ या ना अगर दुबारा से पूछ रहा हूँ अगर जनादेश आपके खिलाफ गया प्रतीकूल गया एक्जिक पूल के हिसाब से नतीजे रहे तो क्या जनता के जनादेश को सहर्श स्विकार करेंगे आप लोग हाँ या ना आप बताईए एक्जिट पॉल में एक न्यूसेक्स का सर्वे देखिए आप निलसेंगे इतना सिंपल कोईशन है सर 168 सीटों का अंतर है इपसोस में और न्यूसेक्स में तो कौन से नतीजे हम मान ले सर सारी मतलब आप आप नहीं मानेंगे ना अगर जनादेश आपके खिलाफ जाता है तो क्या आप उस जनादेश को सहर्ष सुईकार करेंगे सम्मान करेंगे या फिर वो ही सब होगा हतियार उठाएंगे सड़कों पराएंगे खून खराबा होगा या चुनावों को रद किया जाए धरना प्रदर्शन ड्रामा नोटंकी होगी या कहेंगे जो जनता का जनादेश हमारे खिलाफ हम सुईकार करते हैं क्या करेंगे सर अमर जी बिल्कुल सीधी बात पर आते हैं देश में आज 57 से लेके आज तक जितने भी चुनावों आए हैं और जितने भी चुनावों हुए हैं और उसके रिजल्ट आए हैं उसको राजनितिक पार्टियों को मानना ही पड़ेगा क्योंकि ये जनता का दनेश है वो हमारे फेवर में आया है ये हमारे अगेंस में आये जनता का हुक्म सराखों पर क्योंकि हम लोग जनता के नुमायनगी करते हैं हम लोग कहीं भी हिंसा नहीं कर सकते ये मैं आपके सामने खुले चैनल पे आपको स्युगार करता हूँ लेकिन क्या सवाल ये है क्या ये एक्जिट पोल हुए है जो देश को पिछले दो दिनों से सारे टीवी चैनल और मीडिया चैनल दिखा रहे है ये एक्जिट पोल है अमन जी आपके चैनल के साम माध्यम से क्योंकि देश में विदेश में देखने अला चैनल है एक्जिट पोल नाम की कोई भी चीज इलेक्शन कमीशन ओफ इंडिया 2006 से बैंड कर चुका है क्यों मीडिया चैनल देश की 130 क्रोंड की जंता को गुमरा करते हैं क्यों साफ साफ नहीं बोलते हैं और मैं आपकी दाथ देता हूँ कि आपके चैनल ने पोल साफ पोल दिखाया है एक्जिट पोल नहीं दिखाया है क्यों नहीं दिखाया है इन मीडिया चैनलों को बताओ कि ये बैंड चीज है ने ये पोस्ट पॉर सर्वेज और एक्जिड पॉल में जमीन आसमान का अंतर होता है लगातार पोस्ट पॉल सर्वेज श्या एक्जिड पॉल जो हो रहे हैं उनमें लगातान सैंपिल साइज तो बढ़ता जा रहा है लेकिन रिपर्जेंटेशन ओफ कुशनेर जिन से किया जाता है उसकी क्रेडिबिल्टी कभी भी नहीं हो सकती है और क्यों नहीं हो सकती है क्योंकि maximum जिरों ने इस बार सरले किया है उसका कोई औचित्ते नहीं है, कोई एहमियत नहीं है लेकिन इसी exit poll से सबसे ज़्यादा आप लोग डरे हुए है नमबर एक नमबर दो, ये exit poll नतीजों पर तो प्रभाव डालेंगे नहीं न सर exit poll चुनावी नतीजों को प्रभावित कर नहीं सकते है इरबी क्यों exit poll से आप लोग डरे हुए है इसलिए चुनावा योग के दफ्तर के चक्कर काट रहे है अगर exit poll के एहमित नहीं है तो छोड़ दीजे सर आपको चिंता किस चीज़ की एक चोड़ा सबरेक ले रहे हैं लेकिन ये एक बार फिर से याद दिलाते हुए कि सबसे सटीक नतीजे सबसे तेज अपडेट्स और संपूर विशलेशन 23 मई सुबेशे वज़े से लगा था जीनीस बार तो बस कुछी गंटों का इंदिजार 23 मई तारीख वो तारीख जिस दिन पता लग जाएगा देश को कि किसकी सरकार अब की बार किसकी सरकार इस सवाल का जवाब मिल जाएगा मिसार्शिर सेना से चिंटु शेक साब है चिंटु शेक साब आप लोग तो बच गए वैसे आप तो NDA छोड़ने वाले थे बाल-बाल बच गए आप लोग क्यों बचेंगे हम लोग हमें मालूम था हमारा जो वीजन है हमारा जो मिशन था वो हमने किया मगर जिस तरीके से अभी EVM पे सवाल उट रहे हैं उसके उपर आरोप हो रहे हैं EVM लाया किसे इसके सब गया है जोकिदार चोर है रफाल पर जे पीसी सुनिए मगर जंता के हित के लिए हमने जो भी आवाज उटाई जंता के हित के लिए और कल जो नतीजे आएंगे तो क्या हाल होता है जिस तरीके से विपक्ष हम बचने का सवाल ही नहीं आता हमारा हमने जंता के हित के लिए काम किया और कल जो नतीजे आएंगे पूरे भावमत से हम लोग जीतेंगे और सब सीट पे जीतेंगे कि जिस तरीके से हमने काम किया है हमने यह नहीं कि आकरी मोके के उपर हमने प्रियांगा गायंडी को प्रवेश खड़ाया ऐसा नहीं जनता लेकि जनता को मोदी जी को विपक्ष ने बैंड मोदी बनाया को और जनता को वह न नतीजा आएगा बिलकुल नहीं में स्टाइल से काम करती है जनता के लिए काम करती है और जितनी भी ओड बैंक शिव से ने की है ये कल चुनाओं में मालूप पड़ जाएगा हमने किस तरीके से प्रचार किया हमारा प्रिपरेशन सबसक्ष में जा रहे तक सामना में लिखा जा रहा था अमिश्रामान मनौल कर रहे इतनी मीटिंग दौरी था अपको मनाया जा रहा था हम जनता के हित के लिए हम जनता के हित के लिए विपक्ष के पास तो कोई उमिर्वारी नहीं था इसलिए सभी राजनेटिक दलों को ये सोचना चाहिए कि आज मैं विपक्ष में हूँ, कल सत्ता में भी हो सकता हूँ और इस हिसाब से उनको अपनी नीती टैक करनी चाहिए. EVM के मुद्दे को इनका लोयातार पटाक शेप कर देना चाहिए क्योंकि इनी EVM के बल पर ये लोग सत्ता में भी आये हैं और सत्ता से बाहर भी हुए है. EVM हैक नहीं हो सकती, ये साफ है लेकिन जिस तरह से आप समवैधानिक संस्थाओं पर ये कहते हैं कि सरकार उनका दमन कर रहे हैं, उसी तरह से पक्षी दलों को या किसी भी राजने दिल को चुनाव आयोग पर उंगली उठाने से पहले सोचने चाहिए कि ये भी एक समवैधानिक संस्था है और यदि आप समवैधानिक संस्थाओं को तो ध्वस्त कर देंगे आप चुनावी प्रकरिया पर सवाल उठाकर कई ना कई पूरे 542 संसथों की चेन प्रकरिया को संशे में लाने की कोशिश कर रहा है विपक्षी यो शाइब लोगतन तर्की जयत देंगे चोड़ा समवैधा अब देगे उपेंदर कुश्वा जो है वो अपने बयान से पलट गए है पहले उन्होंने हत्यार उठाने की धंकी दी थी खून की नदिया बहाने वाला उनका बयान था कि सडकों पर खून बहेगा आप कह रहे हैं कि ये बात मैंने कभी कही नहीं पहले बूत लूटने की बात होती थी अब रिजल्ट लूटने की बात होती है ये उपेंदर कुश्वा ने का जनता में आकरोश है कभी भी सडक पर आ सकती है सडकों पर खून बह सकता है अद्दुलरजा खान हतियार उठाएं लिया हो हतियार तो नहीं उठालेगा विपक्ष सडकों पर खून तो नहीं भादेगा विपक्ष तेईस तरीक को ये लोग तंत्र का खून बाएगा मेरी खैल से अमन जी अभी भी काउंटिंग होना बाखी है देखिए इस से पहले अगर एवियम में छेड़ चाड़ नहीं हुई है कहीं ना कहीं हमको जो संदे है अगर वो नहीं हुआ है तो इतना मनोबल बीजेपी के पास आ कहां से रहा है जीतने से पहले आप सरकार गिरानी कोशिश कर रहे हैं मध्यप्रदेश, राजस्तान, बंगाल, करनाटक सब जगह आप शुरू होगा है इदर वो प्रकाश को निकाल दिये यूपी में तो मैं यह कहना चाहरा हूँ कि कौन से सरकार गिरानी की कोशिश हो रही है करनाटक में सरकार गिरानी कोशिश हो रही है, मध्यप्रदेश में सरकार गिरानी कोशिश हो रही है करनाटक के कौंग्रस के विदायक है, उन्होंने क्या ब्यान दिया कि मुस्लिमों को कौंग्रस से बंद कर नहीं रहना चाहिए कौंग्रस मुसलिमों के लिए कुछ नहीं कर रही है, इन्होंने मोधी जी की तरफ भी बादिल्टा पारिटी की तरफ भी देखना चाहिए करनाटक के विदायक को नहीं अपने नेताओं को समाल पाते हैं ना विदायकों को समाल पाते हैं सब्सक्राइब करते हैं सुप्रीम कोड पर शक्रते हैं तेश की हर समयदानी सब्सक्राइब कर देखने करते हैं तो यह चोड़ीस पर आप सब्सक्राइब कर दोजार चार में हरी नो में हरी कभी इवियम पर प्रसंचिन लगाया कभी किसी सब्सक्राइब लेकिन वी वी प्रसंचिन लगाया उठाइब कर दोजार चार में लेकिन वी वी प्रसंचिन लगाया उठाइब इसके बाद 2004 में हम हरे हैं 2009 में हम हरे हैं हमने लग अभी परसंचिन लेकिन लेकिन ये एक पास चारीस में भी हारे है ये श्वीर ये श्वीर है रामसे मेरा सवाल ये है कि इन लोगसबा चुनावों का कई राज्ये की विधान सभाओं पर असर पड़ेगा नमबर एक मतलब अगर लोगसभा चुनाव में मोदी जीत होती है आप लोगों की जीत होती है तो कई राज्य सरकारे गिर सकती है जिसकी तरफ इशारा अब्दुलरजा कर रहे हैं नमबर एक करनाटक में जहां मार्जन पर चल रहे हैं मद्यप्रदेश में भी खबर है कि बीजेपी की निताफ फ्लो टेस्ट की मांग कर सकते हैं दस के करीव इदायक आप लोगों के संपर्क में हैं और इसके लवा पश्रिम मंगाल में बता दिया गया है चालिस विदायक आ लगातार कॉङ्रेसी अद्डेक्स प्रदेश के लगातार कह रहे हैं कि ये हो रहा है वो रहा है लेकिन हुला क्या परिणाम तो कुछ नहीं कि इन्हों अब्दुल रजा खान आप अपने घर को नहीं संभाल पा रहे हैं अब गर को सम्हालने की बात का हमको जीने तेंगे तब ना कहीं जाते हैं उदर से 10 करोड़ पर आपके विदायक विदायक आपके विदायक विदायक अवेलिबल पर सेल हैं वो विका हुआ है आई-टी रेट्स करके कहीं न कहीं डराया जा रहा है अरे डरा आपके घटवंदन के साथी डरा रहे हैं कि खून खराबा हो जाएगा पहले पॉलिंग बूद लूड लेते थे अब खून खराबा तर्वे आ रहे हो तक्वाल की बात है देश की जनता को डर अराम से डिबेट करेंगे सुबह का वक्त है अनर्जी बचा करेंगे कल के लिए कल भी बहुत अनर्जी चाहिए होगी आपको भी और आपको भी चिंटु शेक ने आपके पास आ रहा हूं उससे पहले डॉक्टर आशुतोश हाँ आप खड़ा कर रहे थे बोलिए सर अब जी मैं ये कह रहा हूं कि देश के विश्व के सबसे बड़े लोकतंत का प्रहरी अगर अपनी सभाओं में खड़े होके ये बोलता है जो सत्ताधारी पारिटियों के 40 विधायक मेरे संपर्क में ये शर्मनाग बयान है और क्यों नहीं मीडिया जो इस लोकतंत का चौता प्रहरी है इस बात को कंड़िम करता है कि वो देश के प्रधान मंतरी है इस तरह कि भाशा को कैसे बहुत करे दीदी की दादागिरी से प ये किस तरह की भाशा योगियों कर रहे हैं कि 40-40 विधायक के संपर्क में आपके नेता महीलाओं के अंतरवर्ष्ट का रंग बताने लगें वो आपको भाशा उचित लगती है आपकी गटबंदन की साती माया वती धरम के आदार पर वोट मांगती है आपको वो भाशा लगातार हमले कि भारत को आपने बरबाद किया है चिन्टु शेक मतलब इन लोकसवा चुनावों का कई राजे की विदान सबाओं पर असर पड़ेगा कई राजे सरकारे गिर सकती हैं सरकारों का कू हो सकता है तक्ता पलट अदला बदली करनाटक में मारजन पर चल रही है मद्रदेश में भी कुछ ऐसा ही हाल है चिन्टु शेक जनता खुश नहीं है कल के परड़ाम आने के बाद तेजी सारीक के बाद नतीज़े आने के बाद पूरा जो विपक्ष हो शांत हो जाएगा कोमा में चला जाएगा यह अब चिला रहे हैं यह डर के मारे बोखला गया और इनकी चिलाड है यह चिलाड कर शांत हो जाएगी शांत होने के बाद जो स्टेट के हावर्मेंन में इनकी सरकार है वो भी घर जाएगी कुए काम ही नहीं है इनका कूछ वीजयन नहीं है ज glowingा केδतनी विकास के इनकी बाद इनका है इनके पास कोई स्टेटर जी नहीं है जिनके पास कौन सी सरकारे कि बता दिए रहें और ये मोदी-मोदी इतने इतना कर रहे हैं कौन कौन सी गिरेंगी सरकार बता देजे ना सब गिर जाएंगी जनता हिंसे खुश नहीं है सब करनाटक मदबदेश चतिजगर राजिसान पंजाब बड़े बड़े अरंकारी लेका गिर गए सर अभी की रिजल्ट नहीं आया इतना अंकार ठीक नहीं है सर अपने प्रवाइस किया बीजेपी के साथ आप तो बीजेपी के साथ मिन नहीं त्यार नहीं त्यार नहीं थे अच्छे लगना पाए यूपी में क्या हुआ जान से मारने के कोशिश होगी जिना मायवत्ति को आरूप लगाता जिस पार्टी पर उसके साथ मारे लेका है जान से मारने की कोशिश माफ कर दिया बहुत बढ़िया जान पर बन तक तो जान से मारने की कोशिश भी माफ हो दिया मुकेश कोशिक बेटे ने मुकेश कोशिक मुकेश कोशिक कई राज्जे सरकारे भी कर सकती है इस तरह विपारा बार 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 नहीं यह विपक्षकी रणनीती है दरसल यह रणनीती है विपक्षकी बाखलाहाट नहीं है इविएम पर एक लोगों को एक जुट करना विपक्षी दलों को एक जुट रखना उनको आपकरामक तेवर में रखना मुझे लगता है कि तीन दिन बहुत जरूरी था जो एगजिट पोल के नतीजे निखाए दिय थे उससे एक डिमरोलाइजेशन आना सौभाविक था मुझे लगता है कि कॉंग्रेस को दूसरे दलों को यह लगता है कि आखरी नतीजे आने के बाद नरेंदर मोधी और एंडिये को कुछ ना कुछ बाहर से समर्थन की जरूत पड़ेगी उनको जरूर आंधर प्रदेश तेलंगाना या बीजूद नतादल की और रुक करना पड़ेगा और समर्थन जुटाने की जो यह कवायद है इसको इस रणेनीते के अतहात विपक्ष यह चाहता है कि यह दल भी इतने अक्रामक तेवर में रहें कि उनको इन दलों से समर्थन ना मिल पाए एवियम उसका ए और यह strong rooms की चौकिदार चोर है का लेकिन अब पूरा विपक्ष चौकिदार बनकर चौकिदारी कर रहा है तमाम strong rooms की आपको इने कहेगा चौकिदार चोर है थोड़ा सब रेख ले रहें महुत बर शुप्रिया आप सबका तेज मैं सुबशे वज़े से लगाता सबसे अपडेट्स और समपूर विशलेशन सुदेशे वज़े से लगाता है